हाय एवरीवन, तो कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी स्टूडेंट ठीक होंगे। तो मैं विवेक आपका फिर से स्वागत करता हूं आपके नए परिवार College Updates में। तो देखिए, SOL की तरफ से एक बिगेस्ट अपडेट है आप सभी स्टूडेंट के लिए, ऐसे स्टूडेंट जो अभी SOL में पढ़ रहे हैं या ऐसे स्टूडेंट जो अभी SOL में आने वाले हैं। तो वैसे तो आप सभी को पता होगा कि SOL के अंदर अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज और पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज कई सालों से कंडक्ट कराए जा रहे हैं और आप बी ए बी कॉम तो कर ही रहे हैं, साथ ही साथ इसके अंदर एन ई पी लागू हो चुका है और इसके अलावा कई सारे न्यू कोर्सेज जो है वो हमें SOL के अंदर देखने को इस बार मिले। बट अब SOL, जी हाँ, SOL ने पहली बार ऐसा हुआ है कि SOL ने अपने स्किल बेस्ड जो कोर्सेज होते हैं, अपने स्किल बेस्ड कंप्यूटर कोर्सेज जो होते हैं वो लॉन्च कर दिए। जी हाँ, SOL ने कल ही SOL का एक मीटिंग हुई थी, एक समारोह हुआ था, उसमें SOL ने अपने जो स्किल बेस्ड कोर्सेज है उनको लॉन्च कर दिया है। टोटल जो कोर्सेज की जो संख्या बताई जा रही है वो 21 बताई जा रही है। अभी का जो अपडेट है, जो ऑफिशियल अपडेट निकल के सामने आया डिपार्टमेंट की तरफ से, 21 कोर्सेज पे आप स्किल बेस्ड कोर्सेज आपके शुरू किए जाएंगे, जिसमें English Speaking Course भी एक इम्पॉर्टेंट कोर्स रहेगा। मतलब जिसको अगर English Speaking सीखनी है, जो चाहता है कि मैं English Speaking सीखूं और ऐसी जगह से सीखूं जहाँ दिल्ली विश्वविद्यालय, जहाँ एक ऐसी यूनिवर्सिटी का ब्रांडिंग हो जहाँ पे हमें पूरी वैल्यू हो, तो कहीं ना कहीं आप SOL से भी आप स्किल स्पीकिंग कोर्सेज सीख सकते हो। तो एक चीज़ और मैं आपको ब-, बता दूं, पहले भी SOL के अलावा एक और कैंपस है, कोल कैंपस ऑफ ओपन लर्निंग, वहाँ ऑलरेडी ये कोर्सेज पहले से चल रहे हैं, बट इस बार SOL ने खुद के 21 कोर्सेज जो है उनको लॉन्च किया है, जिसके अंदर आपके कई सारे स्किल बेस्ड कोर्सेज है, कंप्यूटर कोर्सेज है, कई सारे कोर्सेज है। अभी उनकी लिस्ट निकल के सामने नहीं आई है, बट स्पीकिंग इंग्लिश कोर्स जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसमें आप स्पीकिंग इंग्लिश इसमें सीख सकते हो। तो जल्दी आपको SOL की वेबसाइट पे नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा और जैसे नोटिफिकेशन आएगा हम आपको बता देंगे। अगर मैं इनकी एडमिशन की बात कहूँ तो इनके जो एडमिशन है वो इस साल से शुरू होंगे, क्योंकि अब 2024-25 का सेशन लगने वाला है। तो इसी वजह से जनवरी के शुरुआत में इन्होंने जो स्पीकिंग इंग्लिश प्लस जो स्किल बेस्ड कोर्सेज है उनको लॉन्च कर दिया है। हालांकि अभी तक एलिजिबिलिटी को लेके चीज़ें ये बताई जा रही है कि ज़्यादातर जो कोर्सेज है वो ट्वेल्थ बेस रहेंगे और कुछ कोर्सेज ऐसे भी हो सकते हैं जो ग्रेजुएशन बेस हो सकते हैं, बट ट्वेल्थ बेसिस जो कोर्सेज है उनकी संख्या ज़्यादा है। फीस रहेगी, फीस इतनी रहेगी कि आप अफोर्ड मुझे लगता है कर पाओगे। और एडमिशन का प्रोसीजर क्या रहेगा, अभी एडमिशन का प्रोसीजर मुझे लगता है कि जल्दी शुरू किया जाएगा। पहले नोटिफिकेशन आएगा, नोटिफिकेशन में बताया जाएगा कि इन इन कोर्सेज के एडमिशन इस तारीख से शुरू होंगे। फिलहाल अपडेट आपके लिए यही है कि स्किल बेस्ड कोर्सेज जो होते हैं वो लॉन्च कर दिए गए हैं और जो English Speaking जो कोर्स है वो भी लॉन्च कर दिया गया है। जल्दी SOL की वेबसाइट पे इसको लेके एक एडवर्टाइजमेंट या आप कह सकते हो नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा मैं आपको फुल डिटेल दूंगा। फिलहाल आपके लिए यही बताना जरूरी है कि SOL के अंदर अब आप ग्रेजुएशन के साथ साथ स्किल बेस्ड कोर्सेज भी कर सकते हो। ये कोर्सेज आपके शॉर्ट टर्म भी रहेंगे और पार्ट टाइम वगैरह जो भी सब जो भी होता है, पार्ट टाइम शॉर्ट टाइम दोनों रहेंगे, ठीक है। तो यानी आप ग्रेजुएशन के साथ साथ इन स्किल बेसिस कोर्सेज में एडमिशन ले सकते हो और बाकी फीस वगैरह सब तभी क्लियर निकल के आएगी जब पूरा नोटिफिकेशन SOL की वेबसाइट पे आ जाएगा। तो ज़रूर बताएगा कौन-कौन इसके लिए इंटरेस्टेड है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। और जैसे ही इसके लिए लेटेस्ट अपडेट आता है हम आपको शेयर करेंगे। फिलहाल अब ये लॉन्च किए गए हैं और मुझे लगता है एक से दो हफ्तों के अंदर इसके, इसको लेकर जल्दी नोटिफिकेशन SOL की वेबसाइट पे हमें देखने को मिल जाएगा। तो ज़्यादातर कोर्सेज में जो एडमिशन का प्रोसीजर रहेगा वो मेरिट बेस हो सकता है क्योंकि सीट्स लिमिटेड हो सकती है, और कुछ कुछ कोर्सेज ऐसे भी हो सकते हैं जहाँ डायरेक्ट एडमिशन आपको मिल सकता है, ठीक है। तो वो देखने वाली बात है कि English Speaking Courses में हमें क्या देखने को मिलेगा। तो ये थी छोटी सी वीडियो। वीडियो कैसी लगी जो बताएगा। ये वीडियो ऑल स्टूडेंट के लिए है, चाहे वो जो स्टूडेंट इस साल आएंगे या जो स्टूडेंट अभी पढ़ रहे हैं। Thank you so much.